कि कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ मैं हूँ किसी के साथ, मेरा दिल किसी के साथ फिर नोजवानों ने कहा नौकरी दो नौकरी दो फिर आपने कहा पकोडा तलो पकोडा तलो फिर आपने कहा चार साल की नौकरी कर लो सेना में चार साल की नौकरी देश के प्रधान मंतरी को 73 साल की उमर में तीसरी बार प्रधान मंतरी बनना है लेकिन किसान का बेटा नौजवान सेना में 4 साल की नौकरी करेगा कि इस देश के नौजवानों को मुफ्त में 5 करोन का टोरा बाटा जाएगा फीक मांगो योजना वो पाचवी बड़ी अर्थवेवस्था का लाव किसको मिल रहा है आपके चंद पूजी पती मित्रों को जिसका 16 लाख करोर रुपए आपने माफ किया जो हजारों करोर लूट कर हिंदुस्तान से चले गए अपने नाम के आगे नेम प्लेट लगाओ हिंदुों की मुसल्मान दलितों की पिछे आदिवासियों क्या हो या बताओ नेम प्लेट लगवाना है तो जिन्होंने देश की बैंकों को लूटा है उनका नेम प्लेट लगवाईए जेल का बजट बढ़ा दीजे अरे अभी हमको जेल में भेजाए कल तुमको जेल में आना है आपने दिल्ली के मुख्य मंत्री को जिनकी सुगर 36 बार 50 से नीचे जा चुकी है आपने दिल्ली के मुख्य मंत्री को पकड़के जेल में डाल दिया जितना जेल में डालोगे उतना गर्त में जाओगे जिसने भी राजनीती की है उसका समापन हो गया है अभी 240 पे पहुँचे हो कल 24 पे पहुँचोगे इसके बाद 2 पे भी आओगे ये बजट हिंदुस्तान के किसान के खिलाफ है ये बजट हिंदुस्तान के नौजवान के खिलाफ है ये बजट हिंदुस्तान के ब्यापारियों के खिलाफ है ये बजट सिर्फ और सिर्फ मोधी जी के मित्रों के लिये बनाय गया है बजट पर मुझे बोलने का मौका दिया मैं अपनी बात सुरू करना चाहूंगा मानिवर हमारे कुछ दोस्त जो कभी इधर हुआ करते थे अब वो उधर चले गए है उनके लिए चंद पंक्तियों से अपनी बात सुरू करूंगा कि कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ मैं हूँ किसी के साथ मेरा दिल किसी के साथ तो जो लोग उधर चले गए मानिवर उनका दिल हमारे साथ है भले वो किसी के साथ हो मानिवर इस बजट का बहुत धोल पीटा जा रहा है कि बड़ा क्रांतिकारी बड़ा अच्छा बजट बड़ा विक्सित भारत का बजट है ये बजट क्या है मानिवर पूरे देश को पता चलना चाहिए कि भारत माता की सेना रक्षा के लिए जो बजट आता है उस बजट में कटोती करने का काम किया गया 9.6% से घटा कर 9.4% किया गया भारत का अन्यदाता किसान जो अपने खून पसीने से देश को चलने का काम करता है मानिवर उसका बजट क्रिसी का बजट 3.2% से घटा कर 3.1% प्रतिसद किया गया स्वास्त का बजट हिंदुस्तान 144 करोन लोगों का देश है मानिवर लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि स्वास्त का बजट 1.97% से घटा कर 1.85% किया गया ट्रांस्पोर्ट का बजट 11.48% से घटा कर 11.28% किया गया पेंसन जहां एक तरह पुरानी पेंसन की बहाली की मांग हो रही है लाखो करम्चारी सलक पर है और मांग करते हैं कि पुरानी पेंसन बहाल किया जाए इस सरकार ने पेंसन का बजट 5.299% से घटा कर 5.4% करने का काम किया इनरजी का बजट 2.1 जीरो परतिससत से घटा कर 1.42% करने का काम किया वैग्यानिक विभाग का बजट दसमलो साथ प्रतिसत से घटा कर दसमलो छे प्रतिसत करने का काम किया फूड सबसीडी का बजट चार दसमलो तीन आठ प्रतिसत से घटा कर चार दसमलो दो पांच प्रतिसत करने का काम किया नौर्थीस्ट के विकास का बजट मनीपुर की तो चर्चा आपने नहीं की लेकिन नौर्थीस्ट के विकास का बजट आपने 0.13% से घटा कर 0.12% करने का काम किया सामाजिक कल्यान जिसमें आपका बिलकुल यकीन नहीं है उसका भी बजट आपने घटाया 1.22 प्रतिसद से घटा कर 1.17 प्रतिसद करने का काम किया आपने फर्टिलाइजर का खात का बजट 3.88 से घटा कर 3.4 प्रतिसद करने का काम किया और फूट सबसिडी आपने घटाने का काम किया ये है आपके विक्सित भारत के खोखले बजट की सच्चाई हर वर्ग को आपने चोट पहुचाने का काम किया मानवर आप कहते हैं आप दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थ विवस्ता है पांचवी बड़ी अर्थ विवस्ता हैं अरे ये तो सच्चाई बताईए कि ये पांचवी बड़ी अर्थ विवस्ता किसके लिए है आप आपने चंद पूंजी पतियों का 16 लाग करोन रुपे माफ किया ये इस देश की सच्चाई है आपने 16 लाग करोन रुपे पूंजी पतियों का माफ किया आपने 14 देश के प्रधान मंत्रियों ने जितना करजा लिया उससे दोगुना करजा अकेले आपकी सरकार ने लिया आपने 1500 लाग करोन रुपे करजा लेने का काम किया देश को करज में डुवाने का काम किया मनवर मैं बताना चाहता हूँ इस सरकार से किन किन वर्गों को उम्मीद थी इस सरकार से उम्मीद थी देश के अन्यदाता किसानों को कि आप MSP दो गुना करेंगे आपने MSP दो गुना नहीं की आपने किसानों की फूट सबसिडी काटने का काम किया फर्टिलाइजर सबसिडी काटने का काम किया किसी छेतर को देने वाले बजट को खतम करने का काम किया बेरोजगारों को उम्मीद थी दस साल में आपने कहा था मानवर बीस करोन नोकरियां देंगे बीस करोन नोकरियां आपने नहीं दी फिर नोजवानों ने कहा नोकरी दो नोकरी दो फिर आपने कहा पकोडा तलो पकोडा तलो फिर आपने कहा पान की दुकान लगा लो पान की दुकान लगा लो फिर आपने कहा चार साल की नौकरी कर लो सेना में चार साल की नौकरी मैं मानिवर आपके माध्यम से भारत के प्रधान मंतरी से बड़ी बिनमरता पूर्वक पूछना चाहता हूँ देश के प्रधान मंतरी को 73 साल की उमर में तीसरी बार प्रधान मंतरी बनना है लेकिन किसान का बेटा नौजवान सेना में चार साल की नौकरी करेगा, ये भेदभाव क्यों है? मैं पूछना चाहता हूँ, मैं पूछना चाहता हूँ मानिवर, आपके महध्यम से इस सरकार से जानना चाहता हूँ, अगली योजना क्या आएगी आपकी? आप कह रहे हैं इंटरंसिप योजना ट्रेनिंग योजना पांच हजार रुपए की ट्रेनिंग ले लो मनवर पांच हजार रुपए की ट्रेनिंग पांच सो बड़ी कमपनियों में आप देंगे मुझे भारत की सो कमपनिया आप बता दीजे जिसमें एक कमपनी में आप चार हजार ट्रेनी रख सकते हैं एक कमपनी बता दीजे जिसमें आप चार हजार प्रसिक्चू आप रख सकते हैं ट्रेनिंग के तौर पे ये भी आपका आंकडा सिर्फ एक जुमला है इसके अलामा कुछ नहीं है आज अब मुझे लगता है एक ही योजना बाकी रह गई है मानवर वो योजना है कि हमारी भारत की सरकार आदनी नरेंदर मोदी जी की सरकार अगली योजना लेके आएगी कि इस देश के नौजवानों मुफ्त में पांच करोन काटोरा बाटा जाएगा भीक मांगो योजना भीक मांगो योजना लाने का काम ये लोग करेंगे मानवर इस देश में आपने अर्थवेवस्था को लेके कहा आप पांचवी बड़ी अर्थवेवस्था हैं वो पांचवी बड़ी मानिवर मैं बड़ी इनम्रता पूर्वक के पूछना चाहता हूं क्या इस देश की अर्थविवस्था में रेडी पट्री वालों का कोई योगदान नहीं जो 10 करोण रेडी पट्री वाले पूरे देश में हैं, उनका कोई योगदान नहीं है क्या मानिवर, वो भी सरकार को टैक्स भरते हैं, आपकी सरकार उनको भी फूटी आंक से देखना नहीं चाहती, आपने रेडी पट्री वालों को कहा, अपने नाम के आगे नेम प्लेट लगाओ, अपने नाम लगवाना है, तो लगवाईए गले में नेम प्लेट, नीरो मोदी के गले में नेम प्लेट लगवाईए, कि बीस हजार करोड रुपए हिंदुस्तान का वो बाकी है, लगवाईए नेम प्लेट, दस हजार करोड रुपए हिंदुस्तान का बाकी है, लगवाईए नेम प्ल करजा आपने एक आदमी को दे रखा है लगवाई एन पूंजी पतियों को जिनों ने हिंदुस्तान के बैंकों को खानी करने का काम किया मान्यवर एक सब्सक्राइब रखा कर दे लिए यह एक सब्सक्राइब आखा इक सब्सक्राइब cause जैसा पेंट लोगवा लहाँ की सब्सक्राइब आखा की सब्सक्राइबस्ट का हीसो करिकों कुछ गे बाके तो you can make your point, no difficulty about it one second the figures which you have given you will have tough time in proving them because these have been taken in stride so all that will be deleted and we will unless you have real factually formed material use a name okay sir thank you sir thank you sir मानवर मैं तो ये कहना चाहरा था आपके माध्यम से कि इस तरह के काम देश के अंदर नहीं होने चाहिए भारत एक धर्म निर्पेक्च रास्टर है और हम जानते हैं अपनी सामाजिक विवस्था में मैं जानता हूँ इनके मन में दर्ध होगा मानवर अभी चुनाव हा रहे हैं ये उत्तर प्रदेश में तो वहाँ पर अगर कोई बोर्ड लगाएगा जाटाव धाबा एक सेकंड जाटाव धाबा कोई लगाएगा कोई अपने धाबे के आगे अगर बालमी की धाबा लिखेगा तो आप लोग उसके आखाने नहीं जाओगे मैं जानता हूँ आपकी मान सिक्ता आप वो लोग हैं जिन्होंने भारत के ततकालिन रास्टपती स्री रामनात कोविज जी को प्रभु स्री राम के मंदिर के शिलन न्यास में नहीं बुलाया आप वो लोग हैं जिन्होंने बाउजूदा रास्टपती स्री मती द्रोबदी मुर्मूजी को राम मंदिर के उद्घाटन में नहीं बुलाया आप दलितों से, पिछडों से आदिवासियों से, अल्व संककों से मुसल्मानों से नफरत करने का काम करते हैं यह आपकी सच्चाई है इसलिए नेम प्लेट मत लगवाईए नेम प्लेट लगवाना है तो जिन्होंने देश की बैंकों को लूटा है उनका नेम प्लेट लगवाईए और मानिवर, मैं आपके माद्यम से इस सरकार से कहना चाहता हूँ इनका बजट पढ़ रहा था इनका बजट पढ़ रहा था मानिवर जेलों को भी नोंने कम बजट दिया अरे जेल का बजट तो बढ़ा दीजे तीन सो करों रुके जेल का बजट जेल का बजट बढ़ा दीजे अरे अभी हमको जेल में भेजाए कल तुमको जेल में आना है तुम सबको जेल में आना है जेल का बज़ट पहा दो जेलों को ठीक कर दो अगला नंबर तुमारा है तुमें जेल में आना है इसले तुम्सक्रम जेलों को तो ठीक कर दो मैं जेल के बजट पर बोलना हूँ, मान्यवार मैं जेल के बजट पर बोलना हूँ, तीन सो करोर दिया है, इनको जेल में आना है मान्यवासर, ठीक है ने, एक प्रश्ट भूमी में है, मान्यवार मान्यवार इसका ध्यान रखा जाएगा, इन्होंने नियाए पालिकाओं के लिए जो बजट रखा वो नाकाफी है, पांच करोर केसे पंडिंग है इस देश के अंदर, और छे लाख लोगों को पूरे देश में जेलों में रखा गया है, जिसमें करीब करीब 76% अं मोचना नहीं है, आपका मकस्द है पकल पकल के एक एक व्यक्ती को जेल में डालना, आपने ंपने सगर, 36 बार 50 से नीचे जा चुकी है, आपने इन्हों को बार बार मौका मत दीजे, मुझे एपनी बार पनी करन दीजे, दिल्ली के सिक्षा मंत्री को इन्होंने दो साल से जेल में रखा दिल्ली के स्वास्त मंत्री को इन्होंने दो साल से जेल में रखा आप एक एक विपक्ष के नेता को पकड़ पकड़ के जेल में डालते हैं हेमन सुरेन को मुक्च मंत्री को जेल में आपने रखा संजे रावत को जेल में रखा अनिल देसमुक को जेल में रखा सब को पकड़ पकड़ के आप जेल में रखते हैं बंगाल के तीन मंत्रियों को आपने पकड़ के जेल में रखा आपका मकसद ट्राल कराना नहीं नय दिलाना नहीं आपका मकसद हम लोगों को पकड़ के जेल में रखना है जितना जेल में डालोगे जितना जेल में डालोगे मैं आपसे कहना चाहता हूँ जितना जेल में डालोगे उतना गर्त में जाओगे जिसने भी ये राजनीती की है उसका समापन हो गया है अभी 240 पे पहुँचे हो कल 24 पे पहुँचोगे इसके बाद 2 पे भी आओगे तो एक दो मिनिट और मैं बस कह के अपनी बात खतम करूँगा मेरे टाइम में से उसको काट लीजेगा मानिवर भेदभाओ की बात सबसे भेदभाओ इनको करना है मुसल्मानों से भेदभाओ सिकों से भेदभाओ इसाइयों से भेदभाओ दलितों से भेदभाओ पिछलों से भेदभाओ और अब राज्यों से भेदभाओ राज्यों से भेदभाओ महिलाओं से भेदभाओ राज्यों से भेदभाओ क्या अख़र भेद भोग किया सर इन्हों ने 2,32,000 करुण रॉपए 2,32,000 करुण रॉपए दिल्ली के लोगों ने सरकार के केंद्री खजाने में टैक्स के रूप में दिया GST और इंकम टैक्स के रूप में बदले में हम को कितना मिलता है? JERO 9 साल से आप दिल्ली को बजट नहीं देते पंजाब के लोग बस मेरे में से काट लीजे सर एक दो मिनट काट लीजे पार्टी पार्टी के उसमें से काट लीजे पंजाब के लिए सर पंजाब का किसान अपना खून पसीना बहा के खेत में गेहूं पैदा करता है धान पैदा करता है आपने 8000 करोड रुपए पंजाब के विकास का पैसा रोक रखा है विपक्ष के राज्यों का पैसा आपने रोक रखा है ये भेदभाव क्यूं कर रहे हैं आप आप क्यूं कर रहे हैं आप लिखते हैं राज्यों के विकास से देश का विकास है यह आप राज्यों का विकास कर रहे हैं एक एक करके टारगेट करके विपक्षी राज्यों के साथ आपने भेद भाव करने का काम किया और अंत में कोई मुझे कह रहा था सारे बजट कम किये किये सिख्षा के बजट को भी आपने कम कर दिया मैंने इन लोगों से कहा सिख्षा से इनका कोई लेना देना नहीं है सिख्षा से इनका कोई लेना देना नहीं मानिवर क्यों लेना देना नहीं है क्योंकि दिल्ली विश्विद्याले में मनूइ स्मृति पढ़ाने जा रहें ये लोग मनूइ स्मृति पढ़ाएंगे कि डलितों के पिछोडों के जिनको आप शूद helpless के ते हैं अगर वो स्लोक सुने लेंगे तो उनके कान में पारा आप मैं पैसे डालेंगे ये पढ़ाई आपकर आने जा रहे है दिल्ली विस्टिक जाले में ये पढ़ाई आपकर आने जा रहे है इसलिए मानिवर मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ ये बज़ट हिंदुस्तान के किसान के खिलाफ है ये बजट हिंदुस्तान के नौजवान के खिलाफ है ये बजट हिंदुस्तान के ब्यापारियों के खिलाफ है ये बजट सिर्फ और सिर्फ मोदी जी के मित्रों के लिए बनाये गया है मित्रों के लिए बनाये गया है मित्रों के लिए बनाये गया